प्रॉपरली पूरे के पूरे चार्ट को एनालिसिस किया है और वहाँ पे सैलरी कौन सा कितना अमाउंट है वो भी बता रहा है। म्यूजिक का जॉनरा सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपका म्यूजिक रेडी, बूम। और इस म्यूजिक को आप बाद में डाउनलोड करके यूज़ कर सकते हैं। मैं अपने नए प्रोजेक्ट के लिए गूगल पे कुछ इमेजेस सर्च कर रहा था और उतने में मेरे सामने ये इमेज आई। इस इमेज में आप देख सकते हैं एक इंसान अपना बोरिया बिस्तर बांधकर अपने ऑफिस से निकल रहा है और उसकी जगह रोबोट ले रहा है। क्या सच में ऐसा होगा? अगर मुझसे कोई पूछेगा तो मेरा जवाब है नहीं। AI will not replace you guys, the person using AI will definitely do. जी हाँ, अगर आप एआई को नहीं जानते हैं तो आपकी जगह लेने वाला है वो इंसान जिसको एआई अच्छी तरह से इस्तेमाल करने आता है, एआई के टूल्स ज़्यादा आते हैं, एआई पे अच्छी तरह से प्रॉम्प्ट लिखने आता है। तो इसके लिए करना क्या होगा, आपको एआई टूल्स के बारे में पता होना चाहिए, एआई के ऊपर प्रॉम्प्ट कैसे लिखे जाते हैं, कैसे उससे काम करवा सकते हैं, काम करवाना आना चाहिए बेसिकली। तो चलिए मैं बताने वाला हूँ सेवन इंटरेस्टिंग Ai tool के बारे में, जिसे जानकर आपका नॉलेज बढ़ने वाला है, वो आगे चलकर आपको काम में डेफिनेटली आएगा। मैं सतीश आप सबका स्वागत करता हूँ। Let's begin. सबसे पहला Ai tool चैट जीपीटी नहीं, वो मैंने ऑलरेडी बता दिया है। अब मैं बताने वाला हूँ गूगल बार्ड। जी हाँ, चैट जीपीटी का कॉम्पिटिटर। गूगल ने अपना Ai tool लॉन्च किया, ऑलरेडी लॉन्च किया, लेकिन इसमें क्या-क्या बेनिफिट्स है गूगल बार्ड पे काम करने का मैं आपको बताने वाला हूँ। अगर आप चैट जीपीटी पे कोई चीज़ सर्च करते हो, जैसे एग्जांपल ले लो, माइक्रोसॉफ्ट ने हाल ही में अपने एक्सेल के अंदर, एक्सेल 365 के अंदर पाइथन एक फॉर्मूला या कोडिंग इंट्रोड्यूस किया है, जिसकी मदद से आप डेटा का स्टैटिस्टिक निकाल सकते हैं। तो मैं यही सवाल चैट जीपीटी को पूछूंगा। पहले मैं चैट जीपीटी को पूछूंगा। यहाँ पे देखिए, Microsoft Office 365 recently include Python in Excel, give me info about that. मैंने ये सवाल चैट जीपीटी को पूछा है, मैं यहाँ पे हिट करता हूँ एरो, तो ये बता रहा है कि भाई as of my last knowledge update in September 2021, Microsoft Office 365 did have some integration with Python through various add-ins, right, and extension. तो उसने बोला है कि उसके पास नॉलेज है सितंबर 2021 के पहले का, और उसके हिसाब से बहुत सारे और अलग-अलग एड-इन्स है, उसकी मदद से आप माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल, अ, या ऑफिस 365 में ये एड-इन्स के जरिए आप पाइथन इंटीग्रेट कर सकते हैं। उसने लेटेस्ट नहीं बताया, ऑलरेडी हो चुका है, राइट, पाइथन आ चुका है। इसके ऊपर मैंने dedicated video learn more channel पे बनाया। अगर आप नहीं जानते पाइथन एक्सेल में कैसे इस्तेमाल करना है तो मैंने स्टेप बाय स्टेप वीडियो बनाया, 40 मिनट का, जाकर चेकआउट कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा, ऊपर आई बटन पे भी लिंक मिल जाएगी, राइट। पाइथन एक्सेल में कैसे यूज करना है मैंने बस बता दिया आपको। लेकिन यहाँ पे ये चैट जीपीटी आंसर दे रहा है, लेकिन अगर यही सवाल मैं गूगल बार्ड को पूछूंगा, ये देखिए गूगल का बार्ड जो है Ai tool, यहाँ पे आकर यही सवाल मैं, यही प्रॉम्प्ट मैं कॉपी पेस्ट करूंगा, टाइप करूंगा, ये दिखाई दे रहा है आपको, और ये क्या इंफॉर्मेशन देता है देखते हैं, क्योंकि ये डायरेक्टली इंटरनेट से कनेक्टेड है। क्योंकि चैट जीपीटी जो है वो सितंबर 2021 तक का अपडेटेड, जो फ्री चैट जीपीटी उसकी मैं बात कर रहा हूँ, चैट जीपीटी 4.0 आपको पेड है और वो इंटरनेट के साथ कनेक्टेड है, बट ये जो 3.5 जो हमें फ्री मिलता है उसमें मैंने आपको दिखाया। लेकिन अब आप देख सकते हैं गूगल बार्ड में क्या होता है। यहाँ पे मैं वही इंफॉर्मेशन सर्च कर रहा हूँ एंड now यहाँ पे आप देख सकते हैं, yes Microsoft Office 365 recently include Python in Excel, ये बता रहा है डायरेक्टली क्योंकि उसने लेटेस्ट इंफॉर्मेशन लाके दी है और उससे क्या क्या हो सकता है ये उसने बता दिया, राइट। डेटा क्लीनिंग कर सकते हैं, परफॉर्मिंग कर सकते हैं, क्रिएट कस्टम विजुअलाइजेशन भी है, ये मैंने ऑलरेडी उस वीडियो में बताया कि कस्टम विजुअलाइजेशन, स्टैटिस्टिकल एनालिसिस आप कैसे कर सकते हैं, क्योंकि ये पाइथन एक्सेल में आने से सम if, count if इनकी छुट्टी होगी और वो छुट्टी कैसे करनी है वो मैंने वहाँ पर बता दिया ऑलरेडी। फिलहाल तो मैंने आपको बताया कि गूगल बार्ड क्या कर सकता है, राइट। गूगल बार्ड इतना ही नहीं, गूगल बार्ड में यहाँ पे नीचे ऑप्शन भी मिलता है कि भाई आप यहाँ पे इस इंफॉर्मेशन को ईमेल के साथ शेयर कर सकते हैं या फिर आप इसे डॉक्स के रूप में एक्सपोर्ट करना चाहते हैं, किसी को ईमेल करना चाहते हैं, शेयर करना चाहते हैं, यहाँ पे ऑप्शंस उन्होंने दिया है already. So Google Bard latest information आपको यहाँ पे देता है, वो डायरेक्टली कनेक्टेड है। Not just that guys, I am going to tell you a super useful option of Google Bard. यहाँ पे एक छोटा सा प्लस अपलोड बटन आपको दिखाई दे रहा है, इस पे क्लिक कीजिए। फिलहाल यहाँ पे जेपीजी, पीएनजी, वेब ऐप दिखाई दे रहा है, तो मैं यहाँ पे अपलोड फाइल पे क्लिक करता हूँ। यहाँ पे अपलोड फाइल पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे मेरे पास एक इमेज है, बेसिकली एक ग्राफ है, मैं इसे अपलोड कर रहा हूँ, राइट। जैसे मैं इसे अपलोड करता हूँ, ओपन करता हूँ, यहाँ पे देखिए मैं एक इमेज फाइल, यहाँ पे इमेज ही अपलोड होगा फिलहाल, तो आगे चलकर वो एक्सेल फाइल भी देंगे शायद, because chat GPT 4.0 में एक्सेल फाइल भी अपलोड होता है, वो पेड है बेसिकली, बट उसके ऊपर बाद में कभी वीडियो बनाऊंगा। फिलहाल तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने एक इमेज फाइल अपलोड कर दी है और वो है एक ग्राफ। बेसिकली क्या ग्राफ है वो आपको मैं दिखाऊंगा फुल स्क्रीन पे यहाँ पे, लेकिन पहले उसमें कमांड या प्रॉम्प्ट मैं क्या दे रहा हूँ, मैं दे रहा हूँ give me details from this image, इस इमेज से मुझे डिटेल दो। तो मैं यहाँ पे इसे एंटर कर रहा हूँ, इस इमेज से क्या डिटेल वो ढूंढ रहा है। ये बेसिकली एक चार्ट है, तो इसे मैं ओपन भी करता हूँ आपको दिखाने के लिए, तब तक ये इनसाइट निकाल रहा है उस इमेज से। तो यहाँ पे ये चार्ट आप देख सकते हैं, टोटल सैलरी बाय पोजीशन और सेल्स का सबसे ज़्यादा सैलरी यहाँ पे दिखाई दे रहा है और बाकी सारी चीज़ें हैं। तो अब मैं यहाँ पे आता हूँ गूगल बार्ड में और उसने कुछ इन्फॉर्मेशन आपको लाके दी है, मैं पढ़ लेता हूँ इसे। The image shows as a graph total salary by position. उसने बताया कि भाई टोटल सैलरी बाय पोजीशन के वाइज वहाँ पे सैलरी दिखाई दे रही है। The position are listed in X axis, total salary is on the Y axis. उसने प्रॉपरली पूरे के पूरे चार्ट को एनालिसिस किया है और वहाँ पे सैलरी कौन सा कितना अमाउंट है वो भी बता रहा है। फिर सेल्स पोजीशंस की कितनी सैलरी है, प्रोडक्ट मैनेजर की कितनी है, फाइनेंस की कितनी है, डेटा साइंटिस्ट की कितनी है, सॉफ्टवेयर इंजीनियर, हर एक यहाँ पे डिपार्टमेंट की सैलरी वहाँ पे उसने बता दिया है। तो भैया उस चार्ट को उसने रीड कर लिया है, राइट। तो इंटरेस्टिंग है ना। तो यहाँ पे आपको प्लस बटन पे क्लिक करना है एंड अपलोड फाइल पे क्लिक करके यहाँ पे अपलोड कर देना है। अब गूगल बार्ड में बहुत कुछ चीज़ें होती है और इसके ऊपर लर्न मोर चैनल पे एक डेडिकेटेड वीडियो अपलोड हो रहा है, इसलिए लर्न मोर चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, उसे भी सब्सक्राइब करके रखना। एक डेडिकेटेड वीडियो कि भाई गूगल बार्ड में हम क्या क्या कर सकते हैं, मैंने एक ट्रेलर आपको दिखाया इस Ai tool का। अब इस गूगल बार्ड से बहुत सारी चीज़ें होती है जो कि आपको लर्न मोर चैनल पर वीडियो मिलेगा, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। लर्न मोर चैनल की लिंक डिस्क्रिप्शन में हमने दी है। Ai tool नंबर 2, ये टूल कंटेंट क्रिएटर और फ्रीलांसर के लिए बहुत यूजफुल है। इसका नाम है वीडियो डॉट ए आई। इसकी मदद से होगा क्या, इसमें आप अपना फुल लेंथ वीडियो अपलोड करो या फिर कोई भी यूट्यूब वीडियो अपलोड कर दो, यहाँ पे वो अलग-अलग क्लिप के फॉर्मेट में Videos जनरेट करके देता है, जिसकी मदद से क्या होगा, एक बड़े वीडियो के अंदर के अलग-अलग क्लिप निकालने के लिए आपको अभी वीडियो एडिटिंग करने की या सीखने की ज़रूरत नहीं है।
आप यहाँ पे आसानी से इस वीडियो डॉट ए आई की मदद से कर सकते हैं। आपको यहाँ पे टूल पे जाना है, इस टूल पे जाकर आपको वीडियो अपना अपलोड कर देना है। उसके बाद वो एनालाइज करेगा उस वीडियो को और एनालाइज करने के बाद उसमें से वो क्लिप अलग अलग कट करके आपको देगा और आप उन क्लिप को रीअरेंज भी कर सकते हैं। अब Ai tool नंबर थ्री, जिसमें मैं आपको बताऊं कि भाई एआई म्यूजिक भी तैयार कर सकता है। वीडियो तो एडिट मैंने आपको दिखाया, क्लिप को कट कर सकता है, वैसे यहाँ पे ये म्यूजिक भी तैयार करता है। बीट ओहन डॉट ए आई इस वेबसाइट के जरिए आप अपना म्यूजिक तैयार कर सकते हैं and which is absolutely copyright free. जी हाँ दोस्तों, ये म्यूजिक जो जनरेट होगा ये आप डायरेक्टली यूट्यूब के लिए यूज़ कर सकते हैं, कॉपीराइट फ्री रहेगा। अगर आप यूट्यूब पे कंटेंट क्रिएटर है, फ्रीलांसर है तो भी आप यूज़ कर सकते हैं अलग अलग अपने प्रोजेक्ट में यूज़ करने के लिए, एडवर्टाइज में यूज़ करने के लिए। इसके लिए करना क्या है, बीट ओहन डॉट ए आई विजिट करना है, क्रिएट न्यू ट्रैक पे क्लिक कीजिए, टाइटल दीजिए ट्रैक को, उसके बाद यहाँ पे म्यूजिक का ड्यूरेशन और टेम्पो सेलेक्ट कीजिए। उसके बाद आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है म्यूजिक का जॉनरा, और म्यूजिक का जॉनरा सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपका म्यूजिक रेडी, बूम। और इस म्यूजिक को आप बाद में डाउनलोड करके यूज कर सकते हैं। काफ़ी आसान टूल है और काफ़ी यूजफुल टूल है, बट यहाँ पे आप इसका प्रो वर्जन लोगे तो ये बहुत यूजफुल होगा। और अभी तो इसकी शुरुआत है भाई, आगे चलकर ये बहुत बड़े लेवल पे काम करने वाला है। अब Ai tool नंबर फोर्थ है फ्लेयर डॉट ए आई। जी हाँ, इसकी मदद से आप अपने किसी भी प्रोडक्ट को, नॉर्मल प्रोडक्ट को एक अच्छी तरह से बैकग्राउंड में प्रेजेंट कर सकते हैं या प्रोडक्ट का अलग सा एक टेम्पलेट यहाँ पे डिजाइन कर सकते हैं। बस आपको क्या करना है, आपकी प्रोडक्ट की इमेज यहाँ पे अपलोड कर देनी है और उसके लिए कौन सा यहाँ पे इफेक्ट सिलेक्ट करना है, कौन सा बैकग्राउंड, कौन सा टेम्पलेट सिलेक्ट करना है, बेसिकली वो बस यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। तो जैसे आप यहाँ पे इस अपने प्रोडक्ट को अपलोड करके सिलेक्ट कर लेते हो टेम्पलेट वगैरह, यहाँ पे इसका मॉकिंग इफेक्ट करने के लिए ग्राफिक डिजाइनर को बहुत टाइम लगता था, अभी आपको यहाँ पे टाइम नहीं लगने वाला है। बस फ्लेयर डॉट ए आई विजिट कर लो और आप अपने प्रोडक्ट की इमेज यहाँ पे ऐड कर दो। तो नेक्स्ट Ai tool है रनवे एम एल डॉट कॉम, जिसकी मदद से आप वीडियो का बैकग्राउंड रिमूव कर सकते हैं। हाँ, आज तक हमने इमेज का बैकग्राउंड रिमूव किया था, तो यहाँ पे आप वीडियो का बैकग्राउंड रिमूव कर सकते हैं। साथ ही में वीडियो में कोई ऑब्जेक्ट है वो नहीं चाहिए तो वो आप रिमूव कर सकते हैं, वीडियो का नॉइज आप रिमूव कर सकते हो। ऐसे ढेर सारी चीज़ें आप वीडियो में कर सकते हैं दोस्तों। तो इस टूल को जरूर ट्राई कीजिए। रनवे एम एल डॉट कॉम आपको विजिट करना है और यहाँ पे आपको कुछ फ्री क्रेडिट्स मिलते हैं, उसका फायदा आपको लेना है और उसकी मदद से आप अपने वीडियो का बैकग्राउंड या वीडियो का ऑब्जेक्ट रिमूव करके देख सकते हैं। वीडियो के अंदर कोई ऑब्जेक्ट रिमूव करना है तो रिमूव करके देख सकते हैं। उसके बाद next AI tool, that is AI tool number six, which is for presentation guys. जी हाँ, अगर आप प्रेजेंटेशन बनाने के लिए घंटों लगा रहे हो तो आपको घंटों नहीं अभी मिनटों लगाने, मतलब आपको अच्छे से प्रॉम्प्ट लिखना है इस पर्टिकुलर Ai tool को विजिट करके। Ai tool का नाम है टोम डॉट ऐप और यहाँ पे आपको आपका प्रेजेंटेशन के लिए कमांड लिखना है। जैसे आप एक सेल्स मैनेजर हो और आपको अपने बिजनेस का ग्रोथ करने के लिए एक प्रेजेंटेशन बनाना है, तो act as a sales manager and create five slides presentation to increase my company sales. आप कंपनी का नाम भी वहाँ पे लिख सकते हैं। तो इस तरह से आपने प्रॉम्प्ट दे दिया तो ऑटोमेटिकली यहाँ पे प्रेजेंटेशन तैयार होके आपके सामने आ जाएगा। मतलब आपको यहाँ पे कंटेंट रिसर्च करो या स्लाइड्स तैयार करो, कुछ भी करने की जरूरत नहीं। टोम डॉट ऐप ये वाला जो Ai tool है आपका प्रेजेंटेशन रेडी करके देगा, घंटों का काम मिनटों में होने वाला है गाइस। तो ये था टूल नंबर सिक्स। अब टूल नंबर सेवेंथ भी हमारा प्रेजेंटेशन का टूल है, जिसमें थोड़ा सा अट्रैक्टिव वे से प्रेजेंटेशन बनता है और बहुत सारे यहाँ पे क्रेडिट्स भी फ्री मिलते हैं, जिसका नाम है गामा डॉट ऐप। इसके ऊपर बस आप प्रॉपरली प्रॉम्प्ट टाइप करोगे तो आपका एक अमेजिंग सा प्रेजेंटेशन यहाँ पे बना के मिल जाएगा, जहाँ पे आपको इमेजेस भी ऐड करके मिलेगा, जहाँ पे आपको अलग अलग डिजाइन टेम्पलेट्स ऐड करके मिलेंगे, इवन आप स्लाइड्स के यहाँ पे डिज़ाइन भी चेंज कर सकते हैं, स्लाइड्स को आप यहाँ पे पीपीटी और पीडीएफ में एक्सपोर्ट भी कर सकते हैं, और जो प्रेजेंटेशन यहाँ पे आप क्रिएट करते हो उसमें कुछ भी एडिट करना है, मतलब आपको इमेजेस एडिट करना है या फिर आपको कंटेंट एडिट करना है, तो ये भी आपको यहाँ पे gamma dot app easily allow करता है। तो ये भी Ai tool जरूर चेक कीजिए। तो ये थे सेवन Ai tools. लेकिन मैं आपको बताऊं कि अगर आप Ai tools में और एक्सपर्ट बनना चाहते हैं, चैट जीपीटी में बेसिकली एक्सपर्ट बनना चाहते हैं, एक्सेल के अंदर चैट जीपीटी या ऑफिस के अंदर चैट जीपीटी कैसे इस्तेमाल करते हैं, तो इसके लिए मैंने स्किल कोर्स एप्लीकेशन पे कोर्स डिज़ाइन किया है। जी हाँ, एक क्रैश कोर्स डिज़ाइन किया है और वो बस नौ रुपये उसकी कीमत है। वो आप डायरेक्टली इनरोल करके सीख सकते हैं घर बैठे बैठे विद Certificate. जी हाँ, और स्किल कोर्स एप्लीकेशन पे मैंने ढेर सारे स्किल कोर्सेज रखे जिससे आपका स्किल डेफिनेटली इंप्रूव होगा। ये स्किल सीख के आप अपनी सैलरी इंक्रीमेंट कर सकते हैं या फिर आप इन हाउस अप्रेजल राउंड के लिए भी क्वालिफाई हो सकते हैं। तो जल्दी से जाकर स्किल कोर्स एप्लीकेशन को डाउनलोड कीजिए और चेकआउट कीजिए ये सभी कोर्सेज। साथ ही में इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक शेयर जरूर कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Bye bye.